दुनिया में हुई सबसे रहस्यमयी घटनाएं जिन्हें देखकर दुनिया भर के वैज्ञानिकों के होश उड़ गए। नंबर छह, two ocean meets but do not mix. ये एक बहुत ही ज्यादा हैरान कर देने वाला नजारा होता है जब दो समुद्र मिलते तो हैं लेकिन आपस में कभी मिक्स नहीं होते, यानी कि करीब होते हुए भी यह समुद्र अलग-अलग है। यह नजारा इतना हैरान कर देने वाला होता है कि इसके वीडियो इंटरनेट पर खूब वायरल होते हैं। इन दोनों में से एक का पानी हल्के नीले रंग का और गंदा होता है, वही एक का पानी गाढ़े नीले रंग का और साफ दिखाई पड़ता है। जो ग्लेशियर का पानी यहाँ पर आकर मिलता है वह गंदा और हल्का नीला होता है, वही नदियों से आया हुआ पानी थोड़ा साफ और गाढ़े नीले रंग का होता है। वैज्ञानिकों की माने तो खारे और मीठे पानी का एक साथ मिलना और टेम्परेचर का अलग-अलग होना इन दोनों को आपस में नहीं मिलने देता, जिसकी वजह से इन दोनों का पानी अलग-अलग दिखाई पड़ता है। नंबर पांच, रेड रेनबो। सात रंग वाला इंद्रधनुष तो आपने देखा ही होगा जो बारिश के बाद आसमान में दिखाई देता है, लेकिन आपने कभी लाल रंग का इंद्रधनुष देखा है? जी हाँ, समान इंद्रधनुष की तरह ही आसमान में लाल रंग का इंद्रधनुष निकलता है जो काफी ज्यादा रेयर होता है। कुछ जानकारों की माने तो यह इंद्रधनुष शाम और सुबह के वक्त निकालता है, क्योंकि उस समय सूरज उग रहा होता है या डूब रहा होता है और सूरज की रोशनी पानी से टकराती है, इसीलिए यह आसमान में लाल कलर का दिखाई देता है। और कुछ लोग इस लाल इंद्रधनुष को शुभ मानते हैं, लेकिन वहीं कुछ लोग इस लाल इंद्रधनुष के बारे में यह भी कहते हैं कि यह किसी बड़ी घटना का प्रतीक होता है। नंबर चार, मिस्ट्री इनसाइड द पिरामिड। यह तो हम सब जानते ही हैं कि मिस्र में कई रहस्यमयी चीजें और अजूबे हैं और उन्हीं रहस्यमयी अजूबों में गिजा के पिरामिड का नाम भी शामिल है। इस पिरामिड पर हमेशा से ही वैज्ञानिक नई-नई रिसर्च करते आ रहे हैं और एक रिसर्च के दौरान बहुत ही चौंकाने वाली बातें सामने आई हैं। इस पिरामिड के अंदर एक रहस्यमयी दुनिया छुपी हुई है। गीजा के पिरामिड के नीचे एक खुफिया गुफा है जिसके अंदर ही अंदर एक जाल फैला हुआ, लेकिन वैज्ञानिक आज तक इस बात का पता नहीं लगा सके हैं कि इन सुरंगों में यह जाल क्यों और किस काम के लिए बनाए गए थे। और यह सुरंग कहीं भी जाती नहीं है, बल्कि अजीबो-गरीब ढंग से जमीन में फैली हुई है। आपको बता दें, वैज्ञानिक भी इनके अंदर जाने से घबराते हैं, क्योंकि वैज्ञानिकों का कहना है कि इस सुरंग के अंदर कोई भी रोशनी का इंतजाम नहीं है और वह रास्ता भी भटक सकते हैं। इन सुरंगों में जहरीली मकड़ियों के जाले बने हुए हैं और इसकी दीवारों पर चिमगादड़ भी चिपके रहते हैं। इन सुरंगों के बारे में किसी भी वैज्ञानिक ने कुछ भी नहीं बता पाया है। नंबर तीन, टुंगुस्का इवेंट। क्या आपने कभी सुना है कि पेड़ों में भी ब्लास्ट होता है? जी हाँ, ये बात आपको अजीब लग सकती है, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। इस तरह की घटना इतिहास में हो चुकी है। ये बात है तीस जून उन्नीस सौ आठ की, जब रूस के साइबेरिया के जंगल में पेड़ों में अचानक से ब्लास्ट होने लगा था और इस तरह की घटना को टुंगुस्का इवेंट के नाम से जाना जाता है। इस ब्लास्ट की चपेट में अस्सी मिलियन पेड़ आ गए थे, लेकिन इतने बड़े धमाके के बाद भी रूस की सरकार और वैज्ञानिकों ने कोई भी एक्शन नहीं लिया और ना ही इस घटना को लेकर कोई रिसर्च की गई थी। हालांकि इस घटना के 19 साल बाद कुछ लोगों ने इसके बारे में रिसर्च की थी तो उन्हें पता चला कि इस विस्फोट के लिए कोई उल्का पिंड जिम्मेदार हो सकता है। नंबर दो, डांसिंग प्लेग। एक ऐसी बीमारी जिससे पीड़ित व्यक्ति नाचते नाचते मर जाता है। जी हां, इस तरह की खतरनाक बीमारी साल 1518 में फ्रांस स्ट्रासबुर्ग में फैली थी। इस बीमारी से पीड़ित एक महिला अपने घर से बाहर निकलकर रोड पर नाचती लगी थी और कुछ लोग उस महिला को नाचने से मना करने गए, लेकिन वह लोग भी उस महिला के साथ नाचने लगे और ऐसे ही धीरे धीरे यह बीमारी पूरे शहर में फैल गई और लोग तब तक नाचते रहते थे जब तक उनके पैरों से खून भी निकलने लगता था और उनकी मौत नहीं हो जाती थी। इस बीमारी के बारे में लोगों का कहना था कि उनके ऊपर कोई भूतिया साया था, लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है यह किसी को भी नहीं पता है। हालांकि लगभग दो महीने बाद इस बीमारी का जोर खत्म हो गया था और स्थिति पहले जैसी हो गई थी। नंबर एक, कटाटुम्बो लाइटनिंग। घंटों तक आसमान में कड़कती बिजली। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। आमतौर पर बारिश के वक्त आसमान में जो बिजली कड़कती है वह एक से दो मिनट तक कड़कती है, लेकिन इस दुनिया में ऐसी भी जगह है जहां लगातार।